हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास सिक्स का चैप्टर टेन मैथ्स का हमारा चैप्टर टेन है Mensuration, इसका जो इंट्रोडक्शन पार्ट हो मैंने पहले से ही चैनल में अपलोड कर रखा है। आप जाके चैनल की प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। क्लास सिक्स में आप जाएंगे तो वहाँ पे आप मैथ्स में जाके देख सकते हैं। तो हम आज करेंगे exercise ten point one, find the perimeter of each of the following figure. जितने भी हमें यहाँ पे फिगर्स दे रखे हैं, हमने यहाँ पे सबका क्या निकालना है, पैरामीटर निकालना है। जैसे कि इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने समझाया हुआ है कि पैरामीटर क्या होता है। किसी भी फिगर की जो बाउंड्री होती है वो उसकी पैरामीटर हम उसको कहते हैं। यानी कि जितनी भी यहाँ फिगर्स बनी हुई हैं उनकी जो बाउंड्रीज हैं उनको हम पैरामीटर बोलते हैं और यही हमें यहाँ पर निकालना है। तो जो फर्स्ट फिगर हमें यहाँ पे दे रखा है उसकी हमें क्या दे रखी है साइड, एक two centimetre, one centimetre, five centimetre, four centimetre. तो हम इन सबको प्लस कर लेंगे तो हमारा इसका पैरामीटर आ जाएगा। ऐसे हमें सभी फिगर्स में करना है। हमने जो भी हमें साइड्स दे रखी है हम उसको प्लस कर लेंगे तो हमारा पैरामीटर निकल आएगा। जैसे कि देखो मैंने ए पार्ट में ऐसे लिखा हुआ, जो पैरामीटर जो ए है हमारा पैरामीटर ऑफ फिगर हम ऐसे लिखेंगे, उसकी साइड्स लिख लेंगे four centimetre, two, one and five centimetre, उनको प्लस कर देंगे तो ट्वेल्व सेंटीमीटर क्या आ गया उस फिगर का पैरामीटर। ऐसे ही बी वाले में करेंगे, जितनी भी साइड्स दे रखी हैं उसको हमने प्लस कर देना है। सी में भी हमें जितनी साइड्स दे रखी हैं हमने उनको प्लस कर देना है। डी और ई में भी सेम इसी तरीके से करना है, जितनी भी साइड्स दे रखी है हमने उनको प्लस कर लेना तो हमारा पैरामीटर निकल आएगा। डी है, ई है और जो एफ है, एफ में देखो कितना सारी हमें साइड्स दे रखी है, सभी साइड्स हमें लिखनी है तो हमें पता चलेगा 52 सेंटीमीटर जो है हमारा इसका पैरामीटर आया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड में बोला गया है the lid of a rectangular box of sides 40 centimetre by 10 centimetre is sealed all around all around with tape. What is the length of tape tape required. देखो एक लिड है, लिड क्या होता है, एक ढक्कन है, किस शेप का है, रेक्टेंगुलर शेप का जो है रेक्टेंगुलर बॉक्स है उसका एक ढक्कन है। उसकी जो साइड दे रखी है 40 सेंटीमीटर 10 सेंटीमीटर, रेक्टेंगुलर है इसलिए वो हमारा उसकी लेंथ और ब्रेथ हमें दे रखी है। जो रेक्टेंगुलर शेप होती है वो हमारी इस तरीके से होती है, ठीक है, तो उसकी लेंथ ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती है तो उसकी लेंथ और ब्रेथ हमें दे रखी है और इसके चारों तरफ जो है वो टेप लगानी है। तो कितनी टेप की रिक्वायरमेंट होगी हमें इसके अंदर वो निकालना है, कितनी टेप लगेगी। तो सिंपल है, हमें इसमें भी पैरामीटर ही निकालना है। अगर हमें इसका पैरामीटर पता चल गया तो हमें पता चल जाएगा कितनी टेप लगेगी। जितना इसकी, अगर हम इसकी सारी बाउंड्री मान लो ये ये एक लिड है रेक्टेंगुलर शेप का और इसके चारों तरफ हमें वो लगानी है टेप, तो हमें इसकी बाउंड्री तो पता करनी पड़ेगी, तभी तो पता चलेगा लेंथ कितनी लगी टेप की। तो इसमें भी हमें पैरामीटर ही निकालना है। ठीक है, तो length of the lid of rectangular box box 40 centimetre दे रखा है और जो ब्रेथ दे रखी है लिड की वो हमें दे रखी है 10 सेंटीमीटर।
अब हमें इसका क्या निकालना है, पैरामीटर निकालना। तो length of the tape required two into L plus B. ये जो रेक्टेंगुलर होता है, रेक्टेंगुलर को, रेक्टेंगुलर का पैरामीटर निकालने का एक फॉर्मूला होता है जो मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में समझाया है। जब भी हम रेक्टेंगुलर शेप्स का पैरामीटर निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है टू, ये जो ब्रैकेट से बाहर है इसको हम बोलते हैं इंटू, इंटू मतलब multiply, two into L plus B यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ। जितनी भी लेंथ और ब्रेथ है उसको प्लस करके हमने उसको टू से जो क्या कर देना है, हमने उसको टू से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि हम दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, फिफ्टी आ जाएगा। ठीक है, तो टू इंटू टेन और फोर्टी को प्लस करेंगे फिफ्टी सेंटीमीटर, तो टू को फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो इसका कितना आ गया टेप, इसकी कितनी रिक्वायर्ड हो गई, हंड्रेड सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद थर्ड क्वेश्चन में देखो, एक टेबल टॉप है जिसका measure two metre twenty five centimetre by one metre और फिफ्टी सेंटीमीटर दे रखा है। तो जो हमें दो मेजरमेंट दे रखी होती है ना, तो हमें समझ जाना चाहिए कि इसमें रेक्टेंगुलर की बात हो रही है, क्योंकि रेक्टेंगुलर जहाँ पे होगा वहीं पे हमें दो शेप दी होती है, एक लेंथ और एक ब्रेथ। तो जो टेबल टॉप है वो रेक्टेंगुलर शेप का है, तो what is the parameter of table top, तो हमें इसकी भी जो है पैरामीटर बताना है। जो मान लो इस टाइप का जो एक टेबल है, ठीक है, इस टाइप का टेबल है, ऐसे ही बनता है टेबल, ठीक है, ऐसे एक टेबल है, उसका जो ऊपर का जो ये हमें ये दे रखा है ना टेबल टॉप, इसका हमें पैरामीटर निकालना है। तो इसमें भी हम ऐसे करेंगे, टेबल टॉप की पहले लेंथ लिख लेंगे, फिर ब्रेथ लिख लेंगे। तो टेबल टॉप की हमें लेंथ कितनी दे रखी है, टू मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो टू मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का अगर हम दोनों को सेंटीमीटर में करें, अगर आपको कन्वर्ट करना है, अगर आता है आ, मीटर को सेंटीमीटर में कैसे बदलते हैं, जैसे कि one metre is equal to hundred centimetre, तो ये टू मीटर को हमने बदलना है तो पहले से सेंटीमीटर में, तो two metre is equal to hundred into two कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड सेंटीमीटर। टू हंड्रेड में ट्वेंटी फाइव प्लस करेंगे तो टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो ये टू मीटर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर का मतलब है टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। <clears throat> ठीक है, ऐसे ही हमें इसकी ब्रेथ दे रखी है वन मीटर और फिफ्टी सेंटीमीटर। तो वन मीटर फिफ्टी सेंटीमीटर क्या मतलब हो गया, वन फाइव जीरो सेंटीमीटर। ठीक है, अब पैरामीटर ऑफ टेबल टॉप, अब इसका पैरामीटर निकालना तो रेक्टेंगुलर शेप है तो वही two into L plus B, तो टू की जगह टू, लेंथ कितनी हो गई टू ट्वेंटी फाइव, ब्रेथ कितनी हो गई वन फिफ्टी, दोनों को प्लस कर देंगे, टू ट्वेंटी फाइव और वन फिफ्टी को दोनों को प्लस कर देंगे तो कितना आ जाएगा three seventy five. Three seventy five को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सेवन फिफ्टी सेंटीमीटर। ठीक है, ये हमारा टेबल टॉप का पैरामीटर निकल आएगा। अब हम करते हैं question number four. Question number four में हमें क्या बोला है, what is the length of the wooden strip required to frame a photo, photograph of length and breadth this and this and respectively. मतलब कि देखो यहाँ पे भी हमें लेंथ और ब्रेथ दे रखी है, तो इसका मतलब पहले तो हमें पता चलना चाहिए कि इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया। हमें यहाँ पे ये बोला कि what is the length of the wooden strip, कितनी वुडन स्ट्रिप की जरूरत होगी। एक फोटोग्राफ है, एक फोटो, फोटो को उसको फ्रेम करना है, तो कितनी लकड़ी की जरूरत होगी उसको फ्रेम करने के लिए, उसकी फोटो की जो लेंथ और ब्रेथ दे रखी है, तो कितनी लकड़ी चाहिए, कितनी स्ट्रिप्स चाहिए उस फोटो फ्रेम को बनाने के लिए। तो पहले हम लिख लेंगे length of photo frame. Length कितनी दे रखी है, थर्टी टू सेंटीमीटर। ब्रेथ कितनी दे रखी है, twenty one centimetre. Perimeter of photo frame और पैरामीटर ऑफ लेंथ और ब्रेथ दे रखी है तो two into L plus B, two की जगह टू, लेंथ कितनी है थर्टी टू, ब्रेथ कितनी है ट्वेंटी वन, दोनों को हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई प्लस कर देंगे। दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टी थ्री, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों को, तो वन हंड्रेड सिक्स जो है इसका पैरामीटर आ जाएगा फोटो का, फोटो फ्रेम बनाने के लिए। ठीक है, तो वन हंड्रेड सिक्स सेंटीमीटर जो है वुडन स्ट्रिप्स की रिक्वायरमेंट होगी। तो पैरामीटर ऑफ फोटो फ्रेम जो है वो हमारा कितना निकला है, one hundred six centimetre. Next question है question number five, a rectangular piece of land measure zero point seven kilometre by zero point five kilometre. एक रेक्टेंगुलर पीस ऑफ लैंड है, उसकी मेजरमेंट हमें दे रखी है कि zero point seven kilometre by zero point five kilometre उसकी जो है पीस की लेंथ है एक जमीन की। Each side is to be fenced with four rows of wires, what is the length of wire needed. अब देखो यहाँ पे एक रेक्टेंगुलर पीस है, ऐसे इस तरीके की एक रेक्टेंगुलर पीस लैंड दे रखी है, उसकी जो हमें मेजरमेंट दे रखी है ये जीरो पॉइंट सेवन है और ये जीरो पॉइंट फाइव किलोमीटर है। अब वो कह रहे हैं कि हमें इसके चारों तरफ with four rows of wire, इसके चारों तरफ क्या करनी है, चार बार जो है तार लगानी, रोज चार बार, एक बार लगा लेंगे, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, फिर फोर्थ टाइम, यानी कि one two three four time, चार बार जो है इसके चारों तरफ वायर लगानी है। तो कितनी वायर की रिक्वायरमेंट होगी? तो पहले तो हमें इसका पैरामीटर ही निकालना पड़ेगा, इसकी वन टाइम बाउंड्री जो है पैरामीटर निकालेंगे, फिर हम उसको फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, तब हमें पता चल जाएगा कि अगर उसको चार बार लगाना है, फोर टाइम लगाना है रो को, तो कितनी जो है वायर की रिक्वायरमेंट होगी। तो लेंथ जो रेक्टेंगुलर पीस की दे रखी है वो जीरो पॉइंट सेवन किलोमीटर लिख लो, और जो ब्रेथ दे रखी है जीरो पॉइंट फाइव किलोमीटर हो गई। अब perimeter rectangular piece of land तो two into L plus B, two की जगह two, zero point seven plus zero point five, 0.7 और 0.5 को प्लस करेंगे तो हमारा आएगा 1.2 किलोमीटर। दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे 1.2 को 2 से, तो 2.4 किलोमीटर जो है वो इसका पैरामीटर निकल आया। अब 4 रोज हैं, with 4 rows of wire, 4 बार लगाई हैं, तो उसको क्या करेंगे, 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे। Each side is be fenced with 4 rows of wire, the length of the wire need. तो जित-, कितना आया था इसका पैरामीटर आया था, अ, 2.4, तो 4 इंटू 2.4, सॉरी 1.2 आया था, 1.2 किलोमीटर, नहीं कितना आया था, 2.4 ही आया था इसका, इसका जो आया था वो 2.4 किलोमीटर आया था। अब 2.4 को 9 इससे म-, जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा 9.6 किलोमीटर। ठीक है, 2.4 को 4 से मल्टीप्लाई करके देख लो, 4 4 जा 16, 4 2 जा 8 और 1 9, 1 के बाद पॉइंट, 9.6 किलोमीटर जो है वो वायर की रिक्वायरमेंट होगी। तो आज हमने इस वीडियो में क्वेश्चन 1 टू 5 तक किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन 6 टू 10 तक करेंगे और फिर आगे के क्वेश्चन। सभी वीडियोस चैनल की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी और लिंक भी नीचे आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा Class 6 Maths का। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल पे नए हैं तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.